Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे उड़ीसा का फेमस atta kakara. इसको हम बनाएंगे गेहूं के आटे से। इसको बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत टेस्ट लगता है। जब कोई त्योहार आता है तो इसको घर घर में बनाया जाता है। चलिए आज हम आपको बनाना सिखाएंगे उड़ीसा का फेमस atta kakara. अभी हम एक पैन ले लेंगे और इसमें डाल देंगे एक कप गेहूं का आटा, जिससे आप रोटी बनाते हैं वही आटा है ये। इसको अभी हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। जब आप इसको ड्राई रोस्ट करेंगे, गैस का फ्लेम को लो कर दीजिए। लो फ्लेम में आप इसको दो मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लीजिए। ऐसे करने से आटा में जो मॉइस्चर है ये चला जाएगा और जो आटा का जो कच्चा स्मेल है ये और काकरा में नहीं आएगा। एक बात का ध्यान रखना है, जब आप इसको ड्राई रोस्ट करेंगे गैस का फ्लेम को लो कर दीजिए। अगर ज़्यादा हाई फ्लेम में करेंगे आटा का कलर चेंज हो जाएगा, काकरा खाने में टेस्ट नहीं लगेगा। अभी हम इसको लो फ्लेम में दो मिनट के लिए ड्राई रोस्ट करेंगे। दो मिनट के बाद आटा को अभी हम निकाल देंगे। अभी दो मिनट हो गया है, आटा अच्छे से ड्राई रोस्ट हो गया है। अभी हम इसको एक बर्तन में निकाल देंगे। अभी हम उसी पैन ले लेंगे, इसमें डाल देंगे वन एंड हाफ कप पानी। पानी को थोड़ा गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। पानी में थोड़ा उबाल आना स्टार्ट हो गया है। अभी हम इसमें डाल देंगे वन टीस्पून सौंफ, हाफ टी स्पून इलायची पाउडर, हाफ टी स्पून नमक। थोड़ा सा नमक डालेंगे, हाफ टी स्पून से भी कम थोड़ा सा डालें हैं इसमें। और फाइव एंड हाफ टी स्पून हम शुगर डालेंगे। चीनी इसमें डालेंगे फाइव एंड हाफ टी स्पून। एक देखिए ऐसे ही छोटा चम्मच ले लिए हैं, इसमें हम फाइव एंड हाफ टी स्पून चीनी डाल दिए हैं। मीठा अगर नहीं होगा खाने में टेस्ट नहीं लगेगा, इतना मीठा काफ़ी रहेगा इसमें। अभी हम पानी को उबालने के लिए छोड़ देंगे। पानी में उबालना स्टार्ट होने के बाद अभी हम इसमें थोड़ा सा घी डाल देंगे, चाहे तो आप ऑयल भी डाल सकते हैं। ऐसे करने से आप इसमें जब आटा डालेंगे आटा नीचे नहीं चिपकेगा। देखिए पानी में उबालना स्टार्ट हो गया है अच्छे से। अभी हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके आटा डालेंगे और एक हाथ में चम्मच चलाएंगे। ऐसे करके आटा को अच्छे से पानी में मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसको मीडियम फ्लेम में अच्छे से ऐसे पकाएंगे। थोड़ी देर के लिए इसको पकाने से ये धीरे धीरे कढ़ाई छूटने लगेगा, आपको पता चल जाएगा आटा अच्छे से हो गया है।
अभी देखिए आटा अच्छे से हो गया है। अभी देखिए आटा अच्छे से हो गया है। अभी हम गैस का फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको कवर करके रख देंगे ठंडा होने के लिए। हल्का सा ठंडा होने के बाद अभी हम इसको एक बर्तन में निकाल देंगे, जिसे आप इसको टच कर पाएंगे इतना ही ठंडा होना चाहिए। अभी हम एक बाउल में थोड़ा सा ऑयल ले लिए हैं, इसमें हम आटा गूंदेंगे। जब आप आटा गूंदेंगे तो हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए, इसमें और पानी आपको नहीं डालना पड़ेगा। हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा के अच्छे से मसल मसल के पाँच मिनट के लिए आपको इसे अच्छे से गूंदना होगा। अच्छे से गूंदने से आप जब काकरा बनाएंगे ये अच्छे से फूलेगा, जो खाने में बहुत टेस्ट लगेगा। अभी हम इसको पाँच मिनट के लिए अच्छे से गूंद लिए हैं। अभी हम इसको बेलेंगे। बेलने के लिए अभी हम इसमें से थोड़ा सा पर्सन ले लिए हैं। अभी हम इसको बेल लेंगे बड़ा साइज में और इसको कट करेंगे। देखिए इतना मोटा रहेगा। अभी हम एक ग्लास ले लेंगे। ग्लास में थोड़ा सा ऑयल या घी लगा लेंगे ऊपर में और इसको काट लेंगे। इसे करने से इसका शेप समान रहेगा तो काकरा देखने में अच्छा लगेगा। इसे करके अभी हम सारे बना लेंगे। अभी चलिए ऑयल को गरम करेंगे। ऑयल अच्छे से गरम होने के बाद हम इसको फ्राई करेंगे। अभी ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। अभी हम इसको फ्राई करेंगे। एक तरफ से हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसको पलटाएंगे। ऐसे करके चारों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसको निकाल देंगे। अगर आप इसको अच्छे से नहीं बेलेंगे, अगर शेप इसका समान नहीं रहेगा तो काकरा जब आप फ्राई करेंगे ये नहीं फूलेगा। इस बात का ध्यान रखना है। देखिए अच्छे से पूरी जैसे ये फूल रहा है तो इसका टेस्ट अच्छा लगेगा खाने में। बेलने के टाइम में आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा। देखिए अभी ये हो गया है। अभी हम इसको निकाल देंगे। अभी दूसरा जो रखे थे इसको भी ऐसे फ्राई कर लेंगे। अभी हम नीचे एक टिश्यू पेपर रखे हैं, सारा जो ऑयल है ये सोक हो जाएगा। ऐसे करके और जो काकरा है इसको भी फ्राई कर लेंगे। अभी ये भी हो गया है। अभी हम इसको निकाल देंगे। देखिए कितने अच्छे से कितने जल्दी आप काकरा बना सकते हैं घर में। अभी हम इसको निकाल देंगे।
देखिए उड़ीसा का फेमस kakra pitha रेडी हो गया। आप एक बार इसको घर में बनाइए। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे, मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you for watching.